नमस्कार देखे अपनाना बहुत आउशक है मध्यमार को आज का नहीं है यह महामाना बुद्ध ने इसको बताया था और इसका बहुत लाव है पूरे जीवन में आपके स्वास्ते के लिए भी आपके जीवन को सफल बनाने के लिए भी अर्तरे से इसकी उप्योगता है इसको अपनानों कोई बुराई भी नहीं है आदमी किसी भी प्रस्टभूदी में में रह रहा हो अगर मध्यम्मार को अपनाता है तो वो उसके सवास्त है और उसके सफल जियूमें हमेशा है चार stump लिप आप लोग आजकल की जो भागम भाग है भाग दोड है अधनिक्ता है उस कमप्टिशन में लोग स्वम को टाइम देते तो आजकल के जो माहौल है वो आपको चीख चीख करके बता रहा है कि आप खुद को भी टाइम दीजिए अपने परिवार को भी टाइम दीजिए व्यक्त अभी भी यह बांद की चलिए परिवार और आपका खुद का स्वास्ते वह आपके वैवसाय से कम इंपॉर्टन नहीं है होता क्या है हम लोग अपने वैवसाय को अधिक समझ देते हैं उसके बहुत ज़्यदा बहुत ज़्यदा से पनाते हैं और उसमें अपने आपको और उसकी बली कर बैठते हैं उसका ध्यान नहीं देते हैं अपने फिटनेस का लेवल बढ़ाईए खेलिये कूदिये फांदिये तूर हर तरह से वैयाम करिए चाहिए योगा करिए बहुत सारी चीज़े हैं जो आपको पसंदो जो एजी हो जो अच्छा लगता हो जो अच्छा जो आपको फिट रखे उसका ध्यान रखिए हम लोग देखिए प्राइमेट्स हैं प्राइमेट्स की ही संताने हैं प्राइमेट्स आपन्दरों को कूते फांते हैं पेड़ों के उपर उने कोई दिक्कत नहीं होती और उसी तरह से उनका जीवन चलता है बहुत नेचर के न वह भी आपसे अलग नहीं आपको लगता होगा चाहिए कि स्टाफ को कम तॉनका मिलती है या वो आपसे पद में चोटे हैं लेकिन उनका स्वास्ते और आपका स्वास्ते को अलग चीज नहीं बटा हुआ नहीं जो आज पूरी दुनिया के हर देश का स्वास्ते जुड़ तो आपने स्टाफ का ध्यान रखियेगा उनको किसी भी तरह से कोई भी रोटी कपड़ा मकान किसी तरह की कर्मीन आपाए बहुत गरंतों में इसका बड़ा विस्तार से वर्ण किया गया है तो आपका जो नोकर है वो बिल्कुल ऐसा है कि आपके बेटे की तरह उसको को जो अच्छा भोजन देना है जो आप करते हैं वही सवेतन अपकाश देना है सारी चीजें सिगालवाद सुत में बहुत विस्तार से दी गई हैं जो आपको सफल एक कार्मिंग सफर अधिकारी सफल ग्रती बनाते हैं और किसी भी तरह से देखिए अंदविश्वासों में वह च आपके काम आते हैं और नहीं उनका कोई सफलता में उनका कोई रोल आता है साइक लोग से ठीक है लेकिन ऐसी साइकलाजिकल कमफर्ट से क्या फायदा जिसे लॉग रून में आपको नुकसान होने वाला हो आज यह सिद्ध होगा कि अस्ताल और स्कूल किसी भी पूज़ा ग तो है रोटी, कपड़ा, मकान अच्छे स्वास्ते से ज्यादा नहीं हो सकता किसी दाइस इसलिए उनके उपर लड़ाई की जरुब भी नहीं है सांप्रता एक्टा के चक्कर में, भाई भती जावाद के चकर में, क्योंकि आपको सबसे बड़ा जो प्राइमरी अबजेक्टिव है इस समय वो है आपका स्वास्त है अगर आप स्वास्त हैं और देखिए पूरी मानवता विश्व जो है एक परिवार है याज सिद्ध हो गय आप उसमें योगदान देते रहें किसी भी तरह से और इन किसी भी चीज में यह मान के चलिए कि आप अपना केर कर रहें चाहें दूसरों केर कर रहें वो एक ही चीज है पहले लोग इतने स्वार्ती हो सकते थे रिस्क ले सकते थे कि हमारा सास्ते तो ज्यादा चाहें वो जीव है चाहें निर्जीव है अगर आपको मिना उसकी इच्छानुसार या उसको बिल्कुल कोमलता के साथ उसको सावधानी के साथ के साथ के साथ सचता के साथ उसको नहीं चूते हैं उसका यूज नहीं करते हैं तो यह वहनी विकास की तरफ नहीं जाता और स् बहुत बहुत धन्यवाद, मध्यामार्ग अपना ही है, सफल जीवन के लिए, बहुत अच्छी चीज है, और आपको लाव मिलेगा हमेशे हैं।